जस्टिस ऑफ इंडिया वो प्लीज सुनने को तैयार हो गए हैं। आज एक रिपोर्ट भी आई तो एक्शन ज़रूर बनता दिखाई दिया है। क्या क्या डिटेल्स हैं और कितनी राहत मिल सकती है एजीआर वाले मामले में? आ, ये जो उम्मीद मार्केट में बनी है आ, उसके डिटेल्स के लिए यतिन हमारे साथ हैं।
गुड आफ्टरनून अर्शदा। और देखिए, जहाँ तक कि टेलीकॉम का सवाल है, ये जो फाइव जी और जो रिसेंट टैरिफ हाइक हुआ है, इसके आधार पे काफ़ी सारी ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ ब्रोकरेजेस को दिख रही हैं। भारतीय एक्साकॉम की शुरुआत करते हैं क्योंकि जेपी मॉर्गन ने यहाँ इनिशिएटिंग कवरेज रिपोर्ट निकाली है, 1280 के टारगेट के साथ ये यहाँ ओवरवेट है। और इसी के साथ आईआईएफएल की भी एक रिपोर्ट आई है भारतीय एक्साकॉम पे, इनिशिएटिंग कवरेज बाय है बारह यानी 1267 के टारगेट के साथ। ऑब्वियसली जो टैरिफ हाइक हुआ है और जो बाजार स्थिर हुआ है चुनिंदा टेलीकॉम सर्कल्स में, इसका बेनिफिट जो है भारतीय एक्साकॉम को होता हुआ दिखाई पड़ता है। यही थीसिस पे ज़्यादातर ब्रोकरेजेस बुलिश है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात आई है एजीआर ड्यूज़ को लेके। चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने फाइनली अग्री कर दिया है कि वो जो एजीआर की रिव्यू पिटिशन है उस पर सुनवाई करेंगे। अगर हम वोडाफोन आइडिया की बात करें तो लगभग सेवेंटी थाउजेंड करोड़, सत्तर हज़ार करोड़ के ड्यूज़ यहाँ आए हैं बकाया एजीआर को लेकर, और भारतीय एयरटेल के लगभग छत्तीस हज़ार करोड़ रुपए यहाँ ड्यू ड्यू हैं। ऑब्वियसली कंप्यूटेशन की बात करें तो बेस अमाउंट में चेंजेस होने चाहिए। telecom companies इसके पक्ष में बातचीत करेंगी कोर्ट में, ऑब्वियसली कोर्ट डिसाइड करेगा। लेकिन अगर इनकी अर्जी मान लेती है कोर्ट तो 50 परसेंट तक राहत देखने को मिल सकती है। वोडाफोन आइडिया लगभग पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए यानी पाँच रुपए पर शेयर सेव कर सकता है, और भारती लगभग तीस रुपए प्रति शेयर यानी अठारह हज़ार करोड़ रुपए रिव्यू पिटीशन के अंदर सेव कर सकता है बेस्ट केस सिनेरियो में। तो ये मत मान के चलिए कि ये इन, इन, ये जीती जाएंगे या इतने ही इनको रिलीफ मिलेगी, लेकिन हाँ बेस्ट केस सिनेरियो जो ब्रोकरेज बता रहे हैं ये आपके सामने है। और अगर हम बात करें स्टॉक्स की तो भारती एयरटेल 40 परसेंट रिटर्न 2024 में अब तक और वोडाफोन लगभग सात परसेंट के रिटर्न के साथ ज़बरदस्त तरीके से मोमेंटम में दिखाई पड़ रहा है, स्पेशली आफ्टर द एफपीओ जो ग्यारह रुपये पे हुआ और अब स्टॉक करीब सोलह सत्रह रुपये के लेवल्स पे ट्रेड कर रहा है।
हम्म, जी हाँ, और कुछ ब्रोकरेजेस कह रही हैं कि अगर ये एजीआर वाला मामला सामने आ जाता है तो और भी पुश आ सकता है। आ, ये भारती हेक्साकॉम को लेकर जो जेफरीज बुलिश हुआ है आ, उस पर्सपेक्टिव से स्टॉक आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं। वो एजीआर वाला मामला एक तरफ है और दूसरा ऑफ कोर्स वो हेक्साकॉम वाली स्टोरी भी है। एक बार लेकर आइएगा प्लीज भारती हेक्साकॉम का स्टॉक का चार्ट्स पर। आ, मानस, अगर आप देख सके तो बताइएगा क्या मौका है करंट लेवल्स पर तेजी करने का, क्योंकि कुछ ब्रोकरेज रिपोर्ट्स कह रही है यहाँ से 16-17 परसेंट या फिर 16 से 20 परसेंट तक के गेन्स बनते दिखाई दे सकते हैं। क्या आप खरीद रहे हैं?
तो देखिए, प्योर ट्रेडिंग करनी है अगर तो आप बिल्कुल ट्रेड ले सकते हैं। बहुत लंबे चार्ट नहीं है तो पोजिशनल व्यू लंबा देना मुश्किल है, बट ट्रेडिंग के तौर पे क्योंकि स्टॉक ने अपने ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को रिगेन किया है, यहाँ पर करंट लेवल्स पे खरीदारी करनी चाहिए। 1090 के स्टॉप लॉस से आप खरीदारी कर सकते हैं और टारगेट आपको 1250 से 1275 की, की रेंज में सेट करने हैं।
ये फिलहाल एक स्टॉक, लेकिन मयूरेश फटाफट से भारती हेक्साकॉम वर्सेस भारती वोडाफोन।
तो भारती वर्सेस वोडाफोन <laughs> तो कहीं ना कहीं आई थिंक जो एक बेनिफिट है वो पेरेंट को डेफिनेटली मिलेगा। Out of the circles that they are operating बहुत स्ट्रॉन्ग सर्कल्स हैं जहाँ पे जो आरपू इंक्रीजेस हैं वहाँ पे एक इंक्रीमेंटल ग्रोथ देखने मिलेगा and it's on both sides in in fact from mobile ARPUs as well as their enterprise business as well. तो कहीं ना कहीं I think this is incrementally going to benefit the deleveraging that Bharti Airtel has on its balance sheet. Similarly for Hexacom, I think जो बेनिफिट्स आएँगे वो सीधा ट्रिकल डाउन होंगे बॉटम लाइन के ऊपर। एंड ऑब्वियसली आई थिंक जो फ्रंट एंड एक्सपेंडिचर इन्होंने इनकर किया है 5G इकोसिस्टम के ऊपर, डायरेक्ट बेनिफिट बॉटम लाइन पे आने के कारण आरओईज में एक सिग्निफिकेंट इजाफा देखा जाएगा। तो एक डेफिनेट होल्ड की राय है when it comes to Bharti Hexacom, Bharti Airtel. I have always been of the opinion, I think जितनी प्राइस एक्शन वोडाफोन आइडिया में हुई है अभी हो चुकी है, right from 11.5, 12 odd rupees to 17, 17 and a half. अभी यहाँ से fresh triggers will incrementally come in terms of numbers. तो कहीं ना कहीं I think remain bullish in terms of Bharti Airtel, Hexacom and Jio through Reliance.
ओके, तो यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी क्लियरली बन रही है। सेंचुरी टेक्सटाइल इस बीच इबिटा घटा है, स्टॉक डेढ़ परसेंट ऊपर, नंबर्स आ चुके हैं। इबिटा मार्जिन्स भी थोड़े से स्लाइस होते हुए 15.8 के 9% ही रह गए हैं। नंबर्स में वैसे कुछ ऑपरेशनली अच्छा दिखाई नहीं दे रहा है, देखते स्टॉक टिकता है या नहीं। अच्छा, एक पॉजिटिव है, मुनाफा कंपनी ने डिलीवर जरूर किया है। चलिए।